नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में गर्मियों में पौधों को पानी देने के सही तरीकों पर बात करेंगे। देखिए, हमारे पास छोटे बड़े सभी तरह के पौधे होते हैं, जो कि वो चार इंच छः इंच, आठ इंच, इसी तरह से 18, 20, 22 इंच तक के साइज़ के पोट में लगे होते हैं। तो उन सभी पौधों को पोट साइज़ के अकॉर्डिंग पानी कैसे देना है, क्या तरीका होना चाहिए जिससे कि पौधों की जड़ें और पत्तियाँ दोनों स्वस्थ रहें, झुलसे नहीं, इस पर बात करेंगे। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। सबसे पहले छोटे-छोटे गमलों में लगे प्लांट्स में पानी देने के तरीके पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको एक बड़ा सा टब ले लेना है और उसमें आपको आधा पानी भर लेना है। ध्यान रहे कि जब हम गमलों को पानी में डालेंगे तो गमला इसमें पूरी तरह से डूब जाना चाहिए, तभी यह प्रोसेस अपने आप में कंप्लीट हो पाएगा। गमलों को टब में डालने के बाद आप नोटिस करेंगे कि मिट्टी में से पानी के बुलबुले निकलते आपको दिखाई देंगे। यही वो गर्म हवा होते हैं जो मिट्टी से नमी खत्म होने के बाद गैप गैप में अपनी जगह बना लेते हैं और गर्मी के मौसम में यह गर्म होकर जड़ों को डैमेज करते हैं और जड़ों के डैमेज होते ही, बर्न होते ही पत्तियां भी झुलसने लगती हैं। देखिए, जब हम छोटे-छोटे गमलों में सिंपली ऐसे ही पानी देते हैं तो कभी-कभी होता यह है कि पानी तेज़ी से ड्रेन आउट हो जाता है, सारी मिट्टी गीली हो भी नहीं पाती हैं और धूप पड़ते ही, गर्मी बढ़ते ही उसी वजह से जड़ें झुलसने लगती हैं। जाहिर है कि अगर सारी मिट्टी पानी को अच्छे से नहीं सोखेंगी तो उनकी जगह हवा ले लेंगी, जो गर्मी में गर्म होकर जड़ों को, पत्तियों को झुलसाएंगी। इससे बचाए रखने के लिए सबसे आसान सा उपाय यही है कि आप टब में आधा पानी भरकर छोटे-छोटे गमलों को इसमें डाल दें। गमला पानी में डूब जाना चाहिए और जब पानी के बुलबुले निकलने बंद हो जाएं तो ये कंफर्म हो जाएगा कि वाटरिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद आप उन्हें बाहर निकाल सकते हैं। इसी तरह से आप सभी छोटे-छोटे पौधों को जो छोटे-छोटे गमलों में लगे हुए हैं उन्हें आप पानी दे सकते हैं। दोस्तों, इसी टॉपिक पर वीडियो मैंने लास्ट ईयर भी आपसे शेयर की थी, जिसमें मेरे पास कुछ कमेंट्स ऐसे आए थे कि अगर बड़े गमलों में इस तरह से पानी देना हो तो कैसे दें, जिन्हें आसानी से उठाया भी नहीं जा सकता, और उनके लिए इस तरह से वाटरिंग की व्यवस्था कैसे की जाए। तो यहाँ पर मैं क्लियर करना चाहूँगा कि बड़े पौधों में यह प्रोसेस ज़रूरी नहीं है। बड़े पौधे इतने नाजुक नहीं होते हैं, वो थोड़ी बहुत तापमान के उतार चढ़ाव को झेल सकते हैं। बड़े गमलों में एक बार भरकर अच्छे से वाटरिंग कर देने से उनकी नमी इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होती है, जल्दी ड्राई नहीं होती है। कुल मिलाकर बड़े पौधों को उतना फ़र्क नहीं पड़ता है जितना छोटे पौधों को पड़ता है, इसलिए छोटे पौधों में यह प्रोसेस आप गर्मियों में ज़रूर करें। इसके बाद अब बात करते हैं बड़े पौधों में पानी देने के सही तरीके पर। बड़े पौधों में पानी देने का तरीका बिल्कुल सिंपल सा है, जैसे कि हम अन्य मौसम में करते हैं।
लेकिन हाँ, गर्मियों में डस्ट पत्तियों में ज़्यादा जमा होते हैं, इसलिए आप ऊपर से पानी डालिए पत्तियों को नहलाते हुए, जिससे पत्तियों में जमा डस्ट धुल जाए। इससे उन्हें सांस लेने में और भोजन बनाने में आसानी होगी। अगर आप मिट्टी में पानी नीचे से ही देते हैं तो आप स्प्रेयर से पत्तियों को वीकली ज़रूर नहलाएं। बस यह एक छोटा सा वीडियो, लेकिन काफ़ी इम्पोर्टेंट वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है, जिसमें अगर आपके पास छोटे पौधे हैं तो उन्हें आप टब में पानी भरकर वाटरिंग कीजिए, जैसा कि मैंने आपको बताया। और बड़े पौधों में आप सिंपली पानी दे सकते हैं, ऊपर से पत्तियों को नहलाते हुए या डायरेक्ट नीचे से पानी डालकर। लेकिन पत्तियों को कम से कम सप्ताह में एक बार आपको ज़रूर नहलाना है, खासकर डस्ट को हटाने के लिए। और अगर आप पत्तियों में डेली पानी का शावर करते हैं तो वो सबसे उत्तम रहेगा। वीडियो पसंद और यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.